नमस्कार बच्चों आज के इस वीडियो में हम आपके व्यवसाइक अध्यान के पहली पुस्तक के तीसरे अध्याय का दूसरा भाग देखने जा रहे हैं हमारे अध्याय का नाम है व्यवसाइक परियावरण बच्चों इसके पहले भाग में हमने व्यवसाईक परियावरण का महत्व, उसकी विशेष्टा, अर्थ, वह उसके आयामों की चर्चा की हमने कई ऐसे उधारण लिए जो गत वर्षों में हमारे अर्थववस्ता में हमें देखने को मिले हैं हमने उधारणों के जरिये व्यवसाईओं पर इनके प्रभावों को भी देखा हमने देखा कि कैसे एक व्यवसाई के लिए अपने परियावरण को समझना बहुत महत्वपूर्ण होता है हमने यह भी देखा कि एक व्यवसाई के 5 मुख्य आयाम होते हैं जो इसके व्यवसाईओं परियावरण का हिस्सा बनते हैं ये 5 आयाम थे आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, तकनीकी व व विधिक परियावरण ये पांचो तरह क्या परियावरणवा इसमें होने वाले बदलाओ व्यवसाय को प्रभावित करते हैं बच्चो आज हम ऐसे ही कुछ परिवर्तनों या कुछ बदलाओं की बात करेंगे जो भारती अर्थ व्यवस्था में पिछले कुछ समय में हुए हैं और फिर हम देखेंगे कि व्यवसायों पर उनका क्या प्रभाव पड़ा है बच्चो इसके लिए हमें जरूरी है कि हम भारती अर्थ व्यवस्था को थोड़ा शुरुवात से जाने जैसा कि आप अपने अर्थ शास्त्र में भी पढ़ते हैं कि स्वतंद्रता के समय भारत की अर्थ व्यवस्था की क्या स्थिती थी और उस वक्त क्या परिवर्तन हुए उसके बाद उसमें आगे जाकर क्या परिवर्तन हुए स्वतंद्रता के समय भारती अर्थ व्यवस्था मूलत है क्रिशी वग्रामीन प्रकृती के थी अर्थात अधिकतर लोग बलकि यदि हम आकणों की बात करें तो करीब सत्तर प्रतिशत जनसंख्या भारत की सीधे तोर पर क्रिशी वा उससे जुड़े हुए कारियों में लगी हुए थी भारत की आबादी मुख्य तह ग्रामीन आबादी थी करीब करीब 80 प्रतिशत जनसंख्या हमारी गाओं में रहती थी उद्योग नाम मातर के थे और जो भी उद्योग थे उनकी बात की जाए या क्रिशी की बात की जाए उनमें जो तकनीकी प्रियोग होती थी वो बड़े ही असंगत वो निमनश्रिनी की होती थी समाज में चारो और तरह तरह की बिमारिया फैले हुए थी ना केवल स्वास्थे की बिमारिया थी बलकि बहुत सारी सामाजिक बिमारिया में थी इनके कारण मृत्ति उदर बहुत उची थी कोई अच्छी सारुजनिक स्वास्थे प्रणाली नहीं थी भारती अर्थविवस्था वो साथी साथ भारती समाज बहुती बुरे दौर से गुजर रहा था इन समस्याओं को हल करने के लिए सरकार ने अनेक कदम उठाए जिनमें कई तरह के ओद्योगिक वो क्रिशी छेतर में किये गए सुधार शामिल है भारत को जब स्वतंत्रता प्राप्त हुई तो भारतीय नेताओं ने सबसे पहले तो ओद्योगिक छेतर की कमान सारुजनिक छेतर को दी निजी छेतर को यानि प्राइविट कंपनियों आदि को नियंतरित करके रखा गया है भारत के आर्थिक विकास के कुछ मुख्य उद्देश निधारित किये गया है जैसे कि जीवन स्तर को सुधारना, बेरोजगारी को कम करना, गरीबी को कम करना आर्थिक विकास को बढ़ावा देना आत्म निर्भरता एक बहुत महतोपूर्ण देश रखा गया क्योंकि भारत कई सारी आधार भूत वस्तूओं के लिए भी दूसरे देशों पर निर्भर था तो हमारे यह उदेश था कि हम एक और द्योगिक आधार तयार करें, एक सुद्रड आधार तयार करें जिससे कि हम जरूरी वस्तुओं के लिए किसी पर निर्भर नार हैं, हम आत्म निर्भर बनें आए किया समानता को कम किया जाए ताकि गरीब अमीर के बीच जो अंतर है वो ना रहे समानता पर आधारेत समाजवादी विकास को बढ़ावा दिया जाए वह व्यक्ती द्वारा व्यक्ती के सोशन को भी रोका जाए ऐसे कई उदेश थे जो आपको उस वक्त हमारे आर्थिक नियोजन की सोच को बताते हैं इनको धिहान में रखते हुए कई आर्थिक सुधार किये गए क्रिशी छेतर में सुधार किये गए जहां भूमी सुधार हरित करांती मुख्य रहे और द्योगिक छेतर के अंदर 1956 की नई और द्योगिक नीती लाई गई जिसके अंदर सार्वजनी छेतर को बल दिया गया निजी को नियंतर में रखा गया लगुद्योगों को बढ़ावा दिया गया आयात नर्यात की बात की जाए तो आयात प्रतिस्थापन की स्थिति अपनाई गई ये एक नीती अपनाई गई जिसके द्वारा आयात को कम करके आयाती तवस्तूओं का घरेल उत्पादन बढ़ावा दिया जाना था ऐसी कई नीतियां रहें जिन्होंने 1990 तक भारतिय अर्थववस्था की दिशा तएकी लेकन 1990 के बाद भारत की अर्थववस्था उसे पहले की नीतियों की कमीओं के कारण एक बहुत बुरी अवस्था में पौँच गई इसके कारण 1991 में भारतिय सरकार को बहुत बड़े स्तर पर आर्थिक सुधार करने पड़े जो की पहले की कम्यों को ठीक करके अर्थ विवस्था को विकास के मार्ग पर ले जा सके हैं इस कारण 1991 में नई आर्थिक नीती की घोशना की गई इस नीती के अंदर तीन मुख्य पहलू या कदम उठाए गए पहला था उदारी करण उदारी करण के अंदर किये गए सुधारों का मुख्य उदेश था भारत में विवसाए वो उद्योगों को अनावश्यक नियंतरणों वो प्रतिबंधों से मुक्त करना 1990 तक भारत में उद्योगों पर कई तरह के प्रतिबंध थे जिन में से सबसे मुख्य थे लाइसेंस की अनिवारियता 1990 तक के समयकाल को लाइसेंसी राज भी कहा जाता है तो ऐसे लाइसेंस परमिट के राज को समाप्त किया गया उद्योग स्वतंतर महसूस करें वो अपनी गतिविधियों को बिना अनावश्यक रोख तोक के कर सकें जिससे की तेश में उद्योगों को बढ़ावा मिले दूसरे प्रकार के सुधार थे निजी करण के सुधार निजी करण के अंदर यह समझा गया कि ऐसे सारवजनिक उपकरण यानि सरकारी कम्पनिया या उद्यम जो हानी में जा रहे हैं करके निजी भूमिका को बढवा देना था चाहे इसके लिए इन कंपनियों में सरकार को अपना अंश या हिस्सा ही क्यों ना बेचना पड़े तो निजी करण के अंदर एक जो सबसे बड़ा कदम होता है वो होता है विनिवेश का इसका अरत होता है सरकारी कमपनियों या सार्वजनिक अध्यमों में सरकारी हिस्से अंश को निजी हाथों में बेच देना अधिक से अधिक निजी व्यक्तिकत प्रबंधन को इन कंपनियों में ले के आना ताकि कुशल्टा को बढ़ावा दिया जाए, लाब को प्राप्त किया जाए तीसरे प्रकार के सुधार थे वैश्वी करण वैश्वी करण का अर्थ है देश की अर्थववस्था को विश्व की अर्थववस्था से जोड़ देना अर्थात जब विश्व की विभिन अर्थववस्थाएं एक जुठ हो जाएं या एक दूसरे से मुक्त रूप से आसानी से लेंदेन कर पाएं आयात निर्यात कर पाएं, व्यवसाय कर पाएं, तो ऐसी परिस्थिती व विबिन अर्थ व्यवस्थाओं के बीच इस प्रकार की एक जुटता वैश्वीकरण कहलाती है। 1991 के बाद का समय वैश्वीकरण का समय भी कहा जाता है, तो भारत ने भी उसे अपनाया, भारत ने उस नीती को बदला, जिससे आयात प्रतिस्थापन के नाम से हम जानते हैं, जिसके अंदर आयात निर्यात की मातरा बहुत कम थी, भारत अन्य देशों उनकी अर्थ विबस्थ हों, अच्छी चीजे सीखने को मिलें, वो हमारे देश में विदेशी मुद्रा का संचार बढ़े, तो इस तरह 1991 में जो सुधार किये गए, इन्होंने भारती अर्थ विबस्था को एक तरह से पलट कर रख दिया, जो 1990 से पहले थी, वो बिलकुल बदल गई 1991 के बाद, और एक नई भारती अर्थ विबस्था का उदेह हुआ, इस नई भारती अर्थ विबस्था ने फिर उसके बात पीछे मुड़ कर नहीं देखा है, हमारी अर्थ विबस्था निरंतर तरक्य कर रहु है, विधास कर रही है, और इसे विश्व की सबसे अधिग गति से बढ़ती वी अर्थवश्थाओं में गिना जा रहा है इसके अलावा अगर हम बहुत कम समयक में पीछे जाएं और इन पिछले कुछ वर्षों में हुए कुछ बड़े आर्थिक बदलाओं की बात करें तो सबसे पहला नाम जो हमारे दिमाग में आता है वो है विमुद्री करण या डी जिनने लिया कि उस वक्त भारतिय करंसी या मुद्रा में जो सबसे बड़े मूल्य की करंसी नोट थे पास्सो रुपए वा हजार रुपए के इन्हें तत्काल प्रभाव से विमुद्रित कर दिया गया है विमुद्रित करने का मतलब है इस घोशना के तुरंत बाद से पास्सो वा हजार के नोट कानूनी मुद्रा कें अपने ओधय या पद से हट गये इसके बाद धीरी धीरे करके सरकार ने नए मुद्राएं लेकर आई जिस में दो हजार रुपए की नोट भी थे पास्सो रुपए के नए नोट भी थे इसके बाद अन्य नोटों की भी नई प्रतियां निकाली गए लेकिन जब डी-monetization या विमुद्री करण किया गया तो 500 रुपे और 1000 रुपे के नोट जो कि उस वक्त हमारे हां सबसे बड़े नोट थे ये मुद्रा के पद से हट गए अवैद बन गए जिसके का प्रतिशत करीब 80% मुद्रा अवैद हो गई यानि लोगों के पास देश में अर्थविवस्था में जितनी भी मुद्रा थी जितनी भी पैसे थे यह अनुमान लगाया गया कि करीब 80% मुद्रा 500 रुपे नोटों के रूप में थी और वो अवैद हो गई लोगों को समय दि सके वह बड़ा ही कठिन समय था लेकिन लोगों ने भी समझा कि उसके कुछ विशेश उदेश थे सरकार ने विमुद्रीकरण क्यूं किया इसके विशेश उदेश थे ब्रश्टाचार को रोकना आतंकी गतिविधियों को कम करना क्यूंकि ऐसा माना जाता था कि ब्रश्टा बलकि नकली नोटों का भी इस्तमाल होता है जो पास सोबहाजार रुपय के होते थे तो जब ये मुद्रा बंद हो गई तो भ्रश्टाचार वह आतंकी गतिविधियों में कम होने का अनुमान या आशा की गई थी काले धन को वापस लेने का भी एक उदेश था कि सरकार ने इसके लिए भी कई उजनाय दी जिसके जरिये लोगों को प्रोशाहित किया गया कि यदि उन्होंने पहले अपने आय को नहीं भी बताया तो वो बता सकते हैं सरकार उन्हें कुछ माफी देगी या उन्हें उतना जुर्माना नहीं लगाया जाएगा ताकि लोग अपने काले धन की राशी को भी उजागर करने के लिए तो इन उदेश्यों के साथ विमुद्री करण को किया गया था इसलिए अल्पकाल में काफी दिक्कते हुई लोगों को लेकिन देर्गकाल में धीरे धीरे इसके कुछ अच्छ असरों की या प्रभावों की भी कलपना कियी गई क्विमुद्री करण की इस नीति के कई प्रभाव हुए जिनें हम कुछ विशेश चेत्रों के हिसाब से देख सकते हैं जैसा कि आपके स्क्रीन पर हैं जड़ि हम मुद्रा दरों या ब्याज打ों की बात करें या मुद्रा में लेन देन की बात करें बच्चों तो उस समय रोकड लेंदेन में कमी आई, जो कि अब धीरे-धीरे काफी कमी हो गई है, लोगों ने रोकड यानि कैश या नगद में लेंदेन को छोड़ कर अब डिजिटल लेंदेन, तक्नीकी लेंदेन शुरू किया, लोगों ने अपने फोन, कम्प्यूटर, आधी जैसे उपकरणों की सहायता से लेंदेन करना सीखा, और धीरे-धीरे उसमें काफी वृद्धी भी हुई, क्योंकि लोगों को अपने पास उपलब्द पास सोवा हजार की राशियों को जमा करना था बैंकों में, इस वज़ा से बैंक के जमाओं में वृद्धी हुई, वित्तिय बचतों में वृद्धी हुई, तो इसका परिणाम एक सकारात्मक परिणाम कहा जा सकता है, जो की मुद्रा के छेतर में पड़ा यदि निजी समपत्यों की बात की जाए तो निजी समपत्यों में कम ही आई क्योंकि विमुद्री कृत नोट नहीं लोटाए गये जिसके कारण कई लोग जो अपना वो पैसा जिने उन्होंने कर विभाग के सामने उजागर नहीं किया है पहले ऐसा पाया जाता था कि वो उस पैसे को भूमी या भवन निर्माण आदी में लगाते थे लेकिन जब लोगों ने उस कालिधन को नहीं लोटाया और उसका वो अब उपयोग भी नहीं कर पाए वो उसका वो निवेश भी नहीं कर पाए भूमी या भवन आदी में तो इसके कारण भवनों की मांग, फ्लैट्स की मांग, घरों की मांग जिसे हम रियल स्टेट सेक्टर या छेतर कहते हैं उसमें मांग काफी गिर गई जिसके कारण भूमि व भवनों के मूल्य भी गिर गए सार्वजनिक छेतर पर इसका कोई विशेश प्रभाव नहीं पड़ा डिजिटाइजेशन की अधी बात की जाए तो जैसा कि मैंने अभी उपर भी बात की लोगों ने डिजिटल लेंदेन में वृद्धी की डिजिटल लेंदेन काफी बढ़ गए भूमि भवन के मूल्यों में कमी आई इसके हम बात कर चुके हैं कर संग्रह में भी वृद्धी हुई इसका एक कारण यह भी था कि क्योंकि अब डिजिटल लेंदेन जादा होने लगे तो वहां पर करों की चोरी करना मुश्किल हो जाता है इस कारण करों का संग्रह भी बढ़ा वह लोगों ने भी अपनी राशी जो उनके पास रखी थी उस भूगताओं के लिए वह एक अच्छी बात है लेकिन उस छेत्र में काम कर रहे लोगों के लिए वह अच्छी बात नहीं है अल्पकाल में लोगों को समस्या हुई लेकिन धीरे धीरे डिजिटल भूगतानों में वृद्धी के कारण जब करों में वृद्धी होने लगी कर चोरियां कम होने लगी तो इसका अर्थ विवस्था को फायदा मिलना शुरू हुआ तो इस प्रकार विमुद्री करन ने हमारे अर्थ विवस्था को प्रभावित किया तो बच्चो इस प्रकार के जब भी परिवर्तन अर्थ विवस्था में होते हैं चाहे वो 1991 के परिवर्तन हो, उसके बाद हुए अने को परिवर्तन हो या अभी बिल्कुल कुछ समय पहले हुए वी मुद्री करण जैसे परिवर्तन हो इन परिवर्तनों या इन जैसे परिवर्तनों का विवसायव उद्योग पर प्रभाव तो पड़ता ही है इन प्रभावों में मुख्य प्रभाव यदि हम देखें जिससे वेवसायों को जूजना पड़ता है, सामना करना पड़ता है उनमें सबसे पहली बात तो यह आती है कि प्रतियोगिता में विर्धी पाई जाती है जैसा कि 1991 के बाद हुआ जब सरकार ने वैश्वी करण किया, विदेशी कमपनिया देश में आने लगी, निजी करण किया, उदारी करण किया, तो देश की कमपनिया उद्योग भी बढ़ने लगे तो प्रतियोगिता में विर्धी हो गई तो जो पहले से उद्द्योग मौजूद होते हैं उनके लिए इसका असर इहा पड़ता है कि उन्हें अपने आपको सुधारना पड़ता है उत्पादों की गुर्वत्ता को बहतर करना पड़ता है ताकि वो प्रतियोगिता का सामना कर सके इसके अतरिक्त ग्रहक भी अधिक अपेक्शा रखने वाले बन जाते हैं क्योंकि जब ग्रहकों को पता है कि उनके पास चैन के अफसर है उनके पास एक ही तरह के उत्पाद के लिए कई सारे कंपनियों के चैन के अफसर है तो वो अधिक अपेक्शा रखते हैं वो कंपनियों से इस बागत की आशा रखते हैं कि उन्हें अच्छे से अच्छी गुडवत्ता हुवा विशेष्टाओं वाले उत्पाद मिलें इसका उधारन यदि आप मुबाइल फोन के तौर पे लें तो आज से करीब 20 साल पहले मुबाइल फोन की जादा कंपनिया हमारे देश पर नही अबग सभी उत्पादों में आप देखेंगे ऐसा पिछले कुछ समय में हुए आर्तिक परिवर्तनों के कारण हुआ है प्राद्योगी की में जब परिवर्तन होता है तो अपने आपको उससे अपडेट करना होता है जैसे जब डी मॉनेटाइजेशन यानि विमुद्री कर गया 2017 में तो सभी व्यवसायों को अपने पास GST के सौफ्टवेर लेने पड़े उन से अपने कर्मचारियों को प्रेसिक्षन देना पड़ा तो व्यवसायों पर इसका प्रभावत पड़ा उने इसके अनुरूप खुद को ढालना भी पड़ा एक परिवर्तन के आवश्यक उनका बदलना उनका उसमें ढ़लना इसके लिए मानव संसाधन के विकास की आवश्यक्ता पड़ती है तो इन परिवर्तनों के फल्सवरूप व्यवसायों को निरंतर अपने पास उपलब्द मानव संसाधनों के विकास पर ध्यान देना पड़ रहा है आज कमपनिया अपने कर्मचारियों यानि मानव संसाधनों के ट्रेनिंग या प्रिस्रिक्षण पर बहुत ध्यान देती है समय समय पर उनका प्रिस्रिक्षण किया जाता है ताकि उनके अंदर के कुशलताओं या गुडवत्ताओं में विकास हो वो बहतर काम करें जब मानव संसाधन बहतर होगा तो कमपनी का काम अच्छा होगा प्रचालन अच्छा होगा उसका निश्पादन अच्छा होगा वह एक बहुत थी महतोपूर बदलाब जो आया है कमपनियों में या व्यवसायों में वह है बाजार अभी विन्यास बच्छों बुद्यमों को या व्यवसायों को बाजार की ओर ध्यान के इंदरित करना पड़ा है जब हमारी अर्थववस्ता एक बंद अर्थववस्ता थी तो कमपनिया या व्यवसाय केवल उत्पादन पर ध्यान देती थी उनका मानना था कि जो भी वो उत्पादित करेंगे वह तो बिखी जाएगा लोग उसे खरीद लेंगे क्योंकि लोगे के पास और ज्यादा अवसर नहीं है लेकिन अब वैवसायों को बाजार पर ध्यान देना पड़ता है उन्हें बाजार में लोगों की जरूरतों के हिसाब से अपने उत्पादों को बदलना पड़ता है और इसके बावजूद इसके बाद भी अपने उत्पादों को बेचने के लिए बिकरी को बढ़ाने के लिए तरह तरह के योजनाएं, डिसकाउंट वह स्कीम आदी चलानी पड़ती है अब सारा ध्यान बाजार पर है कि बाजार को क्या चाहिए, बाजार में ऐसा क्या दिया जाए, जिससे अधिक से अधिक क्रेता हमारे वेवसाई की तरफ आए, ना कि प्रतियोगियों की तरफ जाए, इस वज़ा से वेवसाईों का सारा ध्यान बाजार पर चला गया है तो इस प्रकार के अनेकों अनेक परिवर्तन जो की वेवसायों को देखने पड़े हैं वो खुद को इसके अनुसारों ने ढालना पड़ा है या हुआ है वेवसायिक परियावरन में होने वाले बदलाओं के कारण तो बच्चों हमने देखा कि किस प्रकार वेवसायिक परियावरन किसी भी वेवसाय के लिए अत्यधिक महत्वर रपता है इसको समझना जानना खुद को इसके अनुरूप ढालना वेवसायों को तरक्किवा लाब के शिकर पर पहुँचा सकता है वहीं ऐसे कई उदाहरन है ज समझना बहुत अनिबारी है मैं आशा करता हूँ आपको भी से समझने में सहयता मिली होगी इन दोनों भागों को देखकर वह आपको वेवसायिक परियावरन से जुड़ी हुई सभी जानकारिया समझायोंगी और अच्छी भी लगी होंगी आज के इस भाग में इतना ही धन अनिवाद अनिवाद